ccs university के एग्ज़ाम फॉर्म भरे जा रहे हैं और फ़र्स्ट ईयर वालों के जो एग्ज़ाम भर के कॉलेज में जमा हो रहे हैं, सेकंड ईयर थर्ड ईयर के भी जमा होते हैं। तो हर साल एक सवाल कॉमन होता है। एक भाई ने अभी हमें वो सवाल पूछा तो हमें लगा कि वीडियो रिकॉर्ड करनी चाहिए। उसके लिए हमने जो फ़र्स्ट ईयर है उसका पैटर्न चेंज हुआ है इस बार, तो उसके लिए भी हमने थोड़ा कॉलेज से जाँच की अभी। तो उस भाई ने हमें पता करा कि जो हम फॉर्म कॉलेज में जमा करते हैं तो उसका हम इंटरनेट पे कैसे देख सकते हैं कि वो फॉर्म रिसीव हो गया है और हमारा सब कुछ ओके है। तो जिनका फ़र्स्ट ईयर है तो उनको भाई इस तरीके से एक स्लिप मिली होगी जो फ़र्स्ट ईयर वाले हैं, इसी में लिख रहा है कि आपका फॉर्म नंबर ये है और ये रिसीट है आपकी जिसमें बीए फ़र्स्ट ईयर का है, 535 जमा हुए हैं इस तरीके से। जिनके में जमा नहीं हुए, कॉलेज वेरिफिकेशन फीस फॉर्म में ही जुड़ के आई थी तो उनके पे ये नहीं लिखा रहेगा, बस साइन करके वो दे देंगे। तो फ़र्स्ट ईयर वालों के लिए तो ये स्लिप ही सब कुछ है, उनको इंटरनेट पे चेक करने की जरूरत नहीं है। इसमें लिखा हुआ है कि भाई फॉर्म नंबर ये है आपका, लेकिन फॉर्म नंबर ये नहीं है, मतलब ये फॉर्म नंबर फ़र्स्ट ईयर के लिए है, वो कॉलेज वाले सिर्फ चेक कर सकते हैं आपका डेटा, और कोई चेक नहीं कर सकता। अगर यही फॉर्म नंबर से हम अगर आपका ओपन करके दिखाएँ तो इस तरीके से कुछ दिखाएगा और इस पे पेड आएगा लिखा हुआ, मतलब इसने ये फॉर्म की फीस जमा कर दी है, कॉलेज में जमा कर दिया है और कॉलेज वालों ने इसको वेरीफाई कर दिया है। तो ये दो इंपॉर्टेंट ऑप्शन होते हैं। अगर आपका फ़र्स्ट ईयर हो तो सिर्फ आपके पास, अगर आपका फ़र्स्ट ईयर है तो आपको बस स्लिप की जरूरत है, आपको कोई ऑनलाइन चेक करने की जरूरत नहीं है। स्लिप है तो मतलब आपका वेरीफाई है, कोई दिक्कत नहीं है। और जो स्लिप पे ये नंबर लिखा हुआ है ना, ये वेरीफाई होने के बाद ही मिला है, तो ये समझो आपका क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपका फ़र्स्ट ईयर के अलावा कोई है और आपने फीस जमा करके कॉलेज में जमा करा है और तो यहाँ पे आ जाएगा पेड। अगर आपने फीस जमा कर दी है और कॉलेज में जमा नहीं कराया तो यहाँ पे आ जाएगा कि कॉलेज में रिसीव अभी नहीं हुआ है, पेड आ जाएगा लिखा हुआ। अगर कहीं पे आपने फॉर्म भरने के लिए दिया है तो आप घर से भी उसको चेक कर सकते हो कि फीस उन, उन्होंने आपकी जमा करी है या नहीं। और अगर आपने किसी को दिया है फॉर्म जमा करने के लिए कॉलेज में तो आप यहाँ से चेक कर सकते हो कि कॉलेज में फॉर्म जमा हुआ है या नहीं। तो ये जो अपडेट होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, मतलब तीन चार दिन, सप्ताह भर तक भी लग सकता है, लेकिन जल्दी भी हो जाता है ये, तो आप इसको चेक कर सकते हो। ऐसा भी होता है कि अगर आपने फॉर्म किसी को दिया, वो भाई जमा नहीं कर पाया, तो यहाँ पे लास्ट डेट जैसे हो जाए और आपको पता है कि भाई लास्ट डेट हो चुकी है और ये नहीं आया यहाँ पे, तो आप कॉलेज में जाके खुद से भी वेरीफाई कर सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है। अब लिंक की अगर हम बात करें तो ये हमारी वेबसाइट है online form info dot com. हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये वेबसाइट मिल जाएगी आपको। तो इसी में हमने देखो यहाँ पे तो ऊपर फ़र्स्ट ईयर वालों के फॉर्म है, यहाँ से भर सकते हो, बारह लास्ट है। ये फ़र्स्ट ईयर के अलावा रेगुलर बैक प्राइवेट सब चीज के फॉर्म है, ये इसकी भी बारह लास्ट डेट है। इनके जरूरी डॉक्यूमेंट इनके भरने के लिए क्या क्या लगेंगे, इनके ऑफिशियल नोटिस वगैरह हमने यहीं पे लगा रखे हैं आपकी सुविधा अनुसार। उसके अलावा जस्ट उसके नीचे हमने लगा दिया है आपका कि यहाँ से आप स्टेटस चेक कर सकते हो। अब स्टेटस चेक पे जब आप क्लिक करते हो तो वेबसाइट खुलती है। यहाँ पे आपका बाईस जीरो के बाद जो चार पांच अंक होते हैं वो आपको डालने पड़ते हैं। देखो हम ऐसे ही डाल के दिखाते हैं तुक्के से। ये डाल दिया हमने सी जे और के और एस। 99% ये रोल एनरोल फॉर्म नंबर किसी का होता है और खुल जाता है। देखो ये खुला है, किसी सुमित चौधरी भाई का है ये, और इन्होंने फीस भी जमा कर रखी है और वेरीफाई भी है। ये BCA second year third semester का ये फॉर्म है। तो इस तरीके से आप check कर सकते हो। अगर आप फ़र्स्ट ईयर के अलावा कोई ईयर में फॉर्म आपने भरा है तो आपको सिंपली वेबसाइट पर जाना है, जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और वहां से जाके check कर सकते हो कि भाई आपका फॉर्म का क्या स्टेटस है, क्या अपडेट है। ठीक, कोई अगर दिक्कत हो इस वीडियो में, को, कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंट करना, कोशिश करेंगे जितना जल्दी हो सके आपके सवालों के रिप्लाई करने की।